Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, मैं मोहित Mahendras आपका Reasoning मेंटर। जैसा कि हम लेकर के आए आपके लिए All India Speed Test का डिस्कशन और आज Speed Test 43 का डिस्कशन है। लगातार आप हमारे साथ डिस्कशन में बने हैं और बहुत अच्छा लग रहा है, आप भी बहुत कुछ सीख रहे हैं हमसे, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो हो सकता है कि आज फर्स्ट टाइम हमें देख रहे होंगे। जो लोग Speed Test देते हैं उसमें बहुत सारे बच्चे हैं जो सारे क्वेश्चन नहीं भी कर पाते, बहुत सारे बच्चे करते भी हैं, लेकिन करने के बाद भी बहुत सारे क्वेश्चन का अप्रोच जो है वो आपका अपना रहता है। लेकिन जब आप हमारे साथ डिस्कशन में जुड़ते हैं तो बहुत सारी बातें सीखते हैं, जो शॉर्टकट है, बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनको हम सिर्फ विकल्प देखकर ही सही कर देते हैं। उसका एक पॉइंट देखा और देखने के बाद बोला कि ये विकल्प आपका सही है। तो इस तरीके के साथ जुड़ने के लिए आपके मैं मोहित Mahendras आपके लिए लेकर के आए हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना डिस्कशन। देखिए ये हमारा पहला क्वेश्चन है, आपको स्टेटमेंट दिया है और कंक्लूजन दिया हुआ है, सॉल्व करना है। देखिए नो गार्डन इन पार्क, कोई गार्डन पार्क नहीं है। आप नो का डायग्राम ऐसे बनाएंगे, नो गार्डन इन पार्क। फिर है some garden are school, some gardens are schools. अब ये आपका डायग्राम बन गया। उसके बाद आपको नीचे दिया है कंक्लूजन। पहला दिया है नो पार्क इज गार्डन। अब देखिए जब, अ, पूरा पूरा गार्डन पार्क नहीं है तो फिर, अ, definitely no park is garden आपका सही होगा। तो पहला वाला जो कंक्लूजन है वो हमारा सही हो जाएगा, कोई भी पार्क गार्डन नहीं है। सम स्कूल्स आर गार्डन, देखिए स्कूल और गार्डन में कोई रिलेशन नहीं है, स्कूल और गार्डन में कोई रिलेशन नहीं है, एक कांड से है, इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए सेकंड वाला जो कंक्लूजन है वो हमारा सही नहीं होगा, इसको हम लोग गलत कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको दिया है सम पार्क्स आर गार्डन, कुछ पार्क जो है आपके गार्डन है, ठीक है। यहां पर <clears throat> जो कथन था हमारा, अ, स-, sorry no garden park some garden school, ये थोड़ा सा मैंने गलत कर दिया, कथन पे मैंने ध्यान नहीं दिया, ये डायग्राम मुझसे गलत बन गया, ये, ये डायग्राम गलत बन गया। यहाँ पे सम गार्डन आर स्कूल था, ठीक है, सम गार्डन आर स्कूल है, तो इसको थोड़ा सा आपको समझना है। हम्म, ये मेरे से गलत बन गया, सम गार्डन स्कूल, यानी ये यहाँ पर डायग्राम आएगा ऐसे।
ये डायग्राम बनेगा हमारा सम गार्डन स्कूल। अब जैसे कहता है सम स्कूल्स आर गार्डन, तो ये सही डायग्राम हो जाएगा, ठीक है। Some schools are garden second conclusion आपका सही हो जाएगा। और दूसरा है सम पार्क आर गार्डन, तो पार्क और गार्डन में कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए थर्ड जो कंक्लूजन है वो हमारा गलत हो जाएगा। तो पहला और दूसरा कंक्लूजन आपका करेक्ट है, only conclusion first and second follow. Option C जो है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट एंड सेकंड कंक्लूजन आपका यहाँ पर सही है, ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न। देखिए यहाँ पे आपको कोडेड का क्वेश्चन दिया गया है। पहले आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है, ए माइनस बी का मतलब ए सिस्टर ऑफ बी है, ए मल्टीप्लाई बी का मतलब ए हस्बैंड ऑफ बी है, ए डिविजिबल बी का मतलब A the son of B है, ठीक है। अब जो है आपसे यहाँ पे एक इक्वेशन दे रहा है, इस इक्वेशन को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है जैसा इंफॉर्मेशन में दिया जा रहा है। तो आइए यहाँ पर हमें पहले मल्टीप्लाई का साइन दिया है। मल्टीप्लाई का मतलब है बच्चों ए हस्बैंड है बी का, मतलब वाई हस्बैंड है एम का, तो वाई हस्बैंड है, यहाँ पर डबल लाइन लगा देंगे इनके बीच में, हस्बैंड और वाइफ के लिए ये इस तरह लगाते हैं, वाई हस्बैंड है एम का। फिर आपके सामने यहाँ पे माइनस सिंबल दिया हुआ, माइनस का मतलब क्या है, ए सिस्टर है बी की, ठीक। तो इस तरीके से एम सिस्टर है टी की, एम सिस्टर है टी की, ठीक है। आगे आपको डिविजिबल का साइन दिया है, डिविजिबल का साइन है ए सन है बी का, मतलब यहाँ पे टी सन होगा जेड का, तो इस तरीके से आप बनाएंगे टी सन हो जाएगा जेड का, ठीक। अब आपसे पूछा क्या गया है, how is U related to Y, U कैसे संबंधित है वाई से। सॉरी अभी यहाँ पर एक लाइन और लिखी थी मैंने ध्यान नहीं दिया। जेड के बाद डिविजिबल एल भी लिखा हुआ है और डिविजिबल का मतलब ए सन है बी का, तो जेड सन हो जाएगा एल का, मतलब जेड सन हो जाएगा, ऊपर मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ एल का, ये ध्यान दीजिए यहाँ दिख रहा है जेड सन होगा एल का, मल्टीप्लाई का मतलब है फिर एल हस्बैंड है बी का। डायग्राम को थोड़ा नीचे लाना पड़ेगा, काफी ऊपर डायग्राम चला गया जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। देखिए आप Y multiply M, Y multiply M दिया था आपको, ठीक है। तो मल्टीप्लाई का मतलब हमें यहाँ पे क्या दिया था, ए हस्बैंड है बी का, यानी वाई हस्बैंड है किसका, एम का। उसके बाद माइनस टी दिया है, माइनस का मतलब है ए सिस्टर है बी की, तो एम सिस्टर हो जाए किसकी, टी की, एम सिस्टर हो जाएगी टी की। टी माइनस जेड दिया हुआ आपको, ठीक है। यहाँ पे अभी देखा आपने माइनस मतलब क्या होता है, माइनस का मतलब सिस्टर है, यानी कि यहाँ पर फिर आपका हो जाएगा टी सिस्टर है किसकी, जेड की, टी सिस्टर है जेड की।
जेड डिविजिबल लिखा है, डिवाइड का मतलब ए सन है, यानी जेड सन किसका हो जाएगा, एल का। जेड सन हो जाएगा किसका, एल का। फिर आपसे लास्ट में आपको मल्टीप्लाई दिया, मल्टीप्लाई का मतलब हस्बैंड है, एल हस्बैंड है किसका, यू का। ये आपका डायग्राम बन गया है। आपसे पूछा गया है how is U related to Y, U कैसे संबंधित है वाई से। अब आप देखिए ध्यान से, ये बच्चे हैं और ये यू जो है मदर है इन बच्चों की, और ये इनके पत्नी है। पत्नी की जो माँ है, पत्नी की माँ कौन होती है, सास यानी मदर इन लॉ। तो सही विकल्प हमारा यहाँ पे बी वाला होगा, मदर इन लॉ। बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला प्रश्न, four numbers pair have been given out of which three are alike in some manner and one is different. Select the number pair that is different. चार संख्या जोड़े दिए गए हैं जिनमें से तीन किस तरह से समान है और एक अलग है। उस संख्या युग्म का चयन करें जो भिन्न है। देखिए यहाँ पे आपको चार विकल्प दिए हैं, इनमें से क्या डिफरेंट होगा आपको ये देखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे लॉजिक क्या चल रही है। जैसे इकतीस से दो सौ चौदह, इकतीस से दो सौ चौदह के बीच में आपको लॉजिक दिखा रहा हूँ। जैसे इकतीस में अगर हम सात का मल्टीप्लाई करते हैं, इकतीस में सात का मल्टीप्लाई करते हैं तो आ और माइनस तीन, तो सात एक कम सात, सात त्रिक इक्कीस यानी दो सौ सत्रह हो जाएगा, और माइनस तीन करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, दो सौ चौदह, जैसा कि यहाँ पर दिया गया है ना। सात से मल्टीप्लाई किया और सात से मल्टीप्लाई करके तीन सब्ट्रैक्ट कर दिया तो आपका दो सौ चौदह आ गया। यही सैंतीस से दो सौ छप्पन में भी हम देखते हैं, सैंतीस से दो सौ छप्पन में, सैंतीस में सात का मल्टीप्लाई करते हैं और माइनस तीन करते हैं तो सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा आपका, आ, नहीं सात सत्ता उनचास, सात सत्ता उनचास, नौ, सात त्रिक इक्कीस, चार पच्चीस, दो सौ उनसठ आएगा और माइनस तीन करेंगे तो आपको फिर मिल जाएगा दो सौ छप्पन, जो कि आपको यहाँ पे दिया गया है। तो ये वाला भी आपके साथ लॉजिक सही चल रहा है। इक्कीस एक सौ चौवन में देखते हैं, इक्कीस एक सौ चौवन, यहाँ पर भी हम सात से मल्टीप्लाई करते हैं, इक्कीस का सात से मल्टीप्लाई माइनस तीन, इक्कीस का सात से मल्टीप्लाई सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस माइनस तीन कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस। देखिए ऊपर की दो दो नंबर थे ए और बी, उसमें तो ये लॉजिक आपकी परफेक्ट दिखाई पड़ी, दोनों में सही चल रहा है, लेकिन सी वाले में ये लॉजिक नहीं चल रही। इसका मतलब यही वाला जो आपका क्या होगा वो हो जाएगा डिफरेंट, ये आपका हो जाएगा डिफरेंट सी वाला।
हम लास्ट वाले को भी चेक कर देते हैं। Thirty nine, thirty nine minus thirty nine, thirty minus thirty और दो सत्तर का था आपके साथ, इसका रिलेशन आपको देखना है। थर्टी नाइन में हम मल्टीप्लाई किससे करते हैं, सात से मल्टीप्लाई, माइनस तीन, तो यह सात नवा तिरसठ, तीन आ जाएगा, और सात एक इक्कीस और छः, तो ये सत्ताईस, दो सौ यहाँ पे आ जाएगा सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर माइनस तीन बराबर आपको मिल जाएगा दो सौ सत्तर। तो ये भी आपको यहाँ दिया हुआ, तो इसलिए आपका यहाँ पे सी वाला जो विकल्प है वो बिल्कुल करेक्ट है, सी वाला विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। दिया आपको four words have been given out of which three are alike in some manner and one is different, select the odd word. चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी तरह से समान और एक अलग है, बेजोड़ शब्द का चयन करें। Cancer, asthma, diabetes, bone marrow. देखिए बाकी के जो तीनों हैं, कैंसर बीमारी है, अस्थमा बीमारी है, डायबिटीज भी बीमारी है, लेकिन बोन मैरो जो है वो एक प्रकार का कैंसर का ट्रीटमेंट करने के लिए बोन मैरो का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर सही विकल्प जो है आपका डी वाला हो जाएगा, सही विकल्प जो है आपका डी वाला हो जाएगा। ठीक है, हाँ, तो बिल्कुल सिंपल सा है। अगला question, how many triangles are there in the given figure. दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है। आइए हम आपको काउंट कराते हैं इसमें। देखिए आप, आप देख रहे हैं ये जो आकृति बनी हुई है यहाँ पर, है ना, तो इसमें एक दो तीन चार, चार त्रिभुज ये दिख रहे हैं। चार के बाद ये आपका हो जाएगा पांच, पांच के बाद ये हो जाएगा छः, और छः के बाद जो है ये हो जाएगा आपका सात, सात के बाद ये हो जाएगा आठ। तो इसमें आठ त्रिभुज यहाँ पे आपको दिख गए, ठीक, ये आठ त्रिभुज आपको दिख गए। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये त्रिभुज आप देखेंगे तो ये एक दो और ये मिला के तीन, तो तीन यहाँ पर हो गए, ठीक, ये आठ तीन ग्यारह। इसके बाद हमारा एक त्रिभुज आप यहाँ पर देखेंगे ऐसे ग्यारह और एक बारह, बारह के बाद आपका एक त्रिभुज ये है, एक त्रिभुज आपके पास ये है, ठीक। इस तरीके से टोटल जो त्रिभुज हमारे पास बन रहे हैं आठ प्लस तीन प्लस वन प्लस वन, आठ तीन ग्यारह, एक बारह, एक तेरह, तो टोटल हमारे पास तेरह त्रिभुज बन रहे हैं, तेरह, थर्टीन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। टोटल आपके यहाँ पे तेरह त्रिभुज बनकर आ गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप, कोडिंग का क्वेश्चन दिया है। In a certain code language, a special is coded 20176410213. How will machine be coded in that language? सबसे पहले देखिए इसकी लॉजिक क्या चल रही है। इसकी लॉजिक को देखने के बाद हम इसकी यहाँ पे लॉजिक फॉलो कराएंगे। ठीक, स्पेशल को कोड किया है twenty one seven six four six four ten two one three. अब आप देखिए एस की वैल्यू होती है उन्नीस, यहाँ पे प्लस वन कर दिया गया तो ये क्या हो गया बीस। ऐसे सोलह है, सोलह का प्लस वन सत्रह, पाँच इसका प्लस वन किया गया छः, तीन इसका प्लस वन किया गया है चार। ठीक है, यहाँ पर आपका नौ है, नौ का प्लस वन किया गया है दस, एक है, एक का प्लस वन किया है दो, बारह का प्लस वन किया है तेरह। इस तरीके से जो प्लेस वैल्यू थी उसके प्लेस वैल्यू में प्लस वन प्लस वन लगाया गया है। ठीक है, तो सेम हमको मशीन में भी यही करना है। मशीन, ठीक है, एम का जो है प्लेस वैल्यू आपका तेरह है, तेरह में प्लस वन करेंगे आप कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। वन का प्लेस वैल्यू वन है ए का, और यहाँ पे करेंगे तो टू आ जाएगा। सी का प्लेस वैल्यू थ्री है हमारा, प्लस वन करेंगे चार मिल जाएगा। एच की प्लेस वैल्यू हमारी एट होती है, प्लस वन करेंगे नाइन आ जाएगा। ये है नाइन, प्लस वन करेंगे टेन हो जाएगा। ये है फोर्टीन, प्लस वन करेंगे फिफ्टीन हो जाएगा। और ये है आपका फाइव, प्लस वन करेंगे सिक्स आ जाएगा। इस तरीके से fourteen two four nine zero fifteen six, यानी यहाँ पे ऐसे हो जाएगा one four two four nine one zero one five six. तो सही आंसर जो आपका मिलेगा वो आपका यहाँ पे सी वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, सी जो है आपका यहाँ पे राइट आंसर हो रहा है। अगला प्रश्न, select the correct mirror image of the given letter cluster when a vertical mirror is placed on the right side of the cluster. जब अक्षर क्लस्टर के दाहिनी ओर ऊर्ध्वाधर दर्पण रखा जाता है तो दिए गए अक्षर क्लस्टर की सही दर्पण छवि क्या होगी? मतलब यहाँ पर रखा जाता है ऐसे, अब आपको पता है कि जो चीज़ पास में है वो पास में बनेगी, जो चीज़ दूर में है वो दूर में बनेगी। तो चलिए आइए हम चेक करते हैं इसमें क्या होगा सही। हम्म, के को लेकर के हमें देखना है, बिल्कुल शुरुआत में के सही है, चारों में के की पोजीशन बिल्कुल सही दी गई है। पी को लेके देखते हैं तो पी को लेकर के फर्स्ट की पोजीशन सही है, सेकंड में भी सही है, सी वाले में गलत है, डी वाले में भी पी की पोजीशन सही दी गई है। उसके बाद एम को लेके देखते हैं, एम को लेके जो पोजीशन है बिल्कुल देखिए यहाँ पे ये ये तो पहले भी कट कर चुका हूँ मैं, लेकिन अभी तक डी तक तीनों में सही जा रही है। इसके बाद हम जेड को लेकर देखते हैं, जेड की जो पोजीशन है वो आपकी ए वाले में गलत बनी हुई, इसको आप कैंसिल कर देंगे। आप डी वाले में देखते हैं और बी वाले में देखते हैं, डी और बी में सही बनी है। फिर जी की पोजीशन पे बात करते हैं तो जी की जो पोजीशन है बी वाले में आपकी पोजीशन सही है और डी वाले में गलत है। इस तरीके से हमारा जो है बी वाला विकल्प करेक्ट हो जाएगा, लेटर की जो इमेज है वो हमें बी वाले में दिखाई पड़ रही है। ठीक है, चलिए अगला question, select the figure that can replace the question mark in the following series. उस आकृति का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकती है। ठीक है, यहाँ पे सीरीज चल रही है और इस सीरीज को आपको देखना है क्या होगा। देखिए जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर एक स्क्वायर है और वो स्क्वायर अब यहाँ पहुंच चुका है कोने में, फिर उसके बाद वो स्क्वायर यहाँ कोने में है, फिर इस इस कॉर्नर पे आ चुका है। तो इसका इसका जो मतलब है अब स्क्वायर को हम क्या करेंगे, कोने में आना चाहिए, लेकिन कहीं पे स्क्वायर ऑप्शन में दिया नहीं है, इसका मतलब ये लॉजिक ठीक नहीं चल रही है। ठीक है, ये कहीं ना कहीं कुछ नया फिगर आ रहा है और आपस में रोटेशन हो रहा है, कुछ ऐसा चल रहा है। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे स्क्वायर यहाँ चला गया है, सर्कल यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, सर्कल यहाँ पे आ चुका है और ट्रायंगल ये ये यहाँ पर शिफ्ट हो चुका है, ट्रायंगल यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे जाकर के एक नई फिगर आ रही है। देख रहे हैं आप, स्क्वायर हमारा यहाँ पे गया है, उसके बाद यहाँ से चलते हैं, इस ओ यहाँ पर आ रहा है, ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है, फिर ये ऊपर जाकर के नई फिगर लेके चला आया है। अब हम इसमें सेकंड में भी देखते हैं, यहाँ पर भी देखिए ये फिगर यहाँ पर आ रही है, ठीक, उसके बाद ये फिगर आपकी यहाँ पर जा रही है, फिर ये फिगर नीचे की ओर आ रही है और ये फिगर आपकी यहाँ पर आ रही है, ऊपर जाकर के एक नई फिगर दे रहा है। ठीक है, ये लॉजिक चल रहा है हमारा। इसके बाद ये फिगर हम यहाँ पर ला रहे बीच में, इसको यहाँ पर ले गए, यहाँ पर चली आई, यहाँ पर आई, ऊपर जाके यहाँ पे नई फिगर आ रही है। मतलब ये हुआ कि अब इस वाली फिगर को हमें बीच में लाना चाहिए। ठीक है, तो बीच में लाने के लिए यहाँ पर जो है ये फिगर बीच में आपकी सी वाले में नहीं है, और डी वाले में नहीं है। ए और बी दोनों में ये फिगर हमारे बीच में है, ये फिगर बीच में आएगी और इसके बाद ये वाली फिगर ऊपर जाएगी। बी वाले में ये फिगर हमको नहीं दी गई है। फाइनली हमारा ए वाला विकल्प क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये लॉजिक यहाँ पे आपकी चल रही थी। Select the letter that will replace the question mark in the following series. उस अक्षर का चयन के जो निम्नलिखित प्रश्न का स्थान लेगा। देखिए बड़ा आसान सा लॉजिक है यहाँ पे। पहले तो ये चल रहा है ए ई आई ओ यू, ये हो गई वावेल की बात। ठीक, ये आपके वावेल चल रहे हैं ए ई आई ओ। अब ये देखिए जे, जे यानी कि प्लस टू, दस दो बारह, बारह दो चौदह, चौदह दो सोलह, तो लास्ट में आपको क्या मिलेगा, सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह का मतलब आर, आर यहाँ पर सही हो जाएगा। ए वाला जो विकल्प है वो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, A is the right answer, A वाला आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, select the letter cluster that can replace the question mark in the following series. उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकता है। देखिए यहाँ पे आपको दिया है N A V I ji A T, उसके बाद यहाँ देखेंगे V I J A T है और ये आपका प्लस टू हो चुका है और उसके बाद यहाँ भी प्लस टू दिखा रहा है, चौदह दो सोलह। फिर आप देखेंगे आगे क्या है, जी ए टी ए, ये चार आपके सामने हैं जी ए टी ए, और इसमें से फिर माइनस टू हो गया, यहाँ पर ये माइनस टू दिखा रहा है हमको और ये माइनस टू दिखा रहा है, ये बाईस है आपका, प्लस टू हो चुका है और ये प्लस टू हो चुका नौ दो ग्यारह। ठीक है, अब इसी तरीके से आप यहाँ पर देख रहे थे लास्ट में यहाँ पे कि इसके बाद ये चारों ही चेंज हुए हैं। ठीक, तो जब यहाँ पर हम रखेंगे, जैसे एन आपको दिया है, यहाँ पर स्टार्टिंग में हमने माइनस टू किया था, अब ये पी सी है तो इसके बाद आपका प्लस टू दिया हुआ है और यहाँ पर हम आ चुके हैं। ठीक, तो इसका मतलब यहाँ पर भी आपका बनेगा एन ए, एन ए और वी आई आई, यहाँ पे आ जाएगा C T E, C T E. ठीक है, तो सही जो विकल्प हो जाएगा वो आपका टेन का सी हो जाएगा, ये वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगला question, select the option in which the word pair share the same relationship as that shared by the given pair of word. उस विकल्प का चयन करें जिसमें शब्दयुग्म वही संबंध का साझा करता है जो दिए गए शब्दयुग्म में साझा किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे आपको दिया है टेम्पल वर्शिप, मंदिर और पूजा। मंदिर और पूजा का जो रिलेशन है वो किससे बनेगा, है ना। जो रिलेशन मंदिर में पूजा करते हैं तो आपको जो विकल्प दिया है उसमें आप देखेंगे तो क्या सही होगा, सीधे आपको पता है चर्च में प्रेयर करते हैं, तो ए वाला जो विकल्प है वो हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, है ना। मंदिर में जैसे पूजा करते हैं, चर्च में प्रेयर करते हैं। अगला क्वेश्चन है, select the option that is related to the third number in the same way as the second number to the first number. उस विकल्प का चयन करें जो तीसरी संख्या को उसी प्रकार संबंधित जैसे दूसरी संख्या पहले संख्या से संबंधित है। तीन का इक्यावन से क्या रिलेशन है, वही रिलेशन हमको सात से निकालना है। तो चलिए देखते हैं तीन का इक्यावन से क्या रिलेशन है। तीन का स्क्वायर कर दिया जाए और इंटू टू, उसके बाद हम करते हैं माइनस थ्री, तो तीन का स्क्वायर कितना होगा, सत्ताईस, सत्ताईस का दो से मल्टीप्लाई यानी चौवन, और चौवन को फिर तीन से क्या कर दे, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो हमें मिल जाएगा क्या, इक्यावन, जो कि यहाँ पे दिया है, है ना। तीन का स्क्वायर किया, स्क्वायर करने के बाद दो से मल्टीप्लाई माइनस तीन किया तो सत्ताईस, तो चौवन माइनस तीन इक्यावन। ऐसे ही सात में करते हैं, सात का square into two minus three, सात का स्क्वायर उनचास, फोर्टी नाइन इंटू टू, उनचास दुनी दो नौ अट्ठारह, दो चौको आठ एक नौ अंठानबे, और उसके बाद आपको क्या करना, माइनस तीन करना है। तो सात का स्क्वायर उनचास, सात का स्क्वायर उनचास, सात का स्क्वायर नहीं क्यूब करना था, गलती हो गई यार, तभी तो गड़बड़ हो रहा है। सात का क्यूब था वहां पे, तीन का क्यूब, सात का क्यूब, सात का cube into two minus three, तो सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस हो जाएगा। तीन सौ तैंतालीस में दो से गुणा करेंगे और उसके बाद आएगा आपका दो तिहाई छः, दो चौको आठ और दो तिहाई छः, छः सौ छियासी। इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना, माइनस तीन, माइनस तीन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, सात का क्यूब है, तीन के क्यूब में तीन से माइनस, सात के क्यूब में सात से माइनस करेंगे तब बात बनेगी। सात के क्यूब में सात से माइनस करना पड़ेगा तब बात बनेगी इसमें। सात के क्यूब में सात से माइनस करना पड़ेगा, सात का क्यूब है तो माइनस सात करना पड़ेगा, माइनस सात करना पड़ेगा तो आपको मिलेगा six seventy nine, six seventy nine. ठीक, ये लॉजिक चलेगी। देखो तीन का स्क्वायर किया था, सॉरी यार क्या अगले जा रहा है गलत, तीन का cube into two minus three, तीन का क्यूब सत्ताईस, दो से मल्टीप्लाई किया चौवन, चौवन में से तीन हटा दिया इक्यावन। यहाँ पर सात का क्यूब किया, सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस, दो से मल्टीप्लाई किया छः सौ छियासी आया और फिर सात से घटा दिया तो छः सौ उन्यासी आएगा। सेम लॉजिक चल रही है जो हमने यहाँ पे फॉलो किया है। डी वाला विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक।
अगला question, what day of the week was 29 June 2010। 29 जून 2010 को सप्ताह का कौन सा दिन था? देखिए इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप बेस ईयर बनाएंगे, वो होगा आपका 2000। 2010 की बात करी जा रही है, इसका मतलब अभी तक आपने पूरे कंप्लीट 9 साल कर लिए, 9 ईयर आपके हो गए कंप्लीट। लेकिन इस 9 ईयर में हमारे पास कितने लीप ईयर हैं और कितने नॉर्मल ईयर है, पहले हमको ये जानना है। तो आपको पता है कि हर 4 साल बाद एक लीप ईयर आता है, तो आप इसे 4 से डिवाइड कर दें तो 4 दूनी 8, 2 आपके पास आ जाएंगे लीप ईयर, बच्चे 7 और ये 7 आपके हो जाएंगे नॉर्मल ईयर। आपको पता है कि एक लीप ईयर में 2 विषम दिन होते हैं, यानी 2 लीप ईयर अगर हमारे पास आते हैं इनको 2 कर दीजिए तो 4 विषम दिन मिल जाएंगे, और एक में एक मिलते हैं यानी 7, तो टोटल 7 4 11, 11 विषम दिन हमारे पास मिल जाएंगे कितने साल में, 9 साल में। तो एक 11 का मतलब तो आप जानते ही, 11 का मतलब जो संख्या 4, जो संख्या 7 के बराबर है वो 0 है, तो वहां पे कुल टोटल 4 विषम दिन आपको मिल रहे हैं। ये हो गया 9 साल का। अब हम लोग चलते हैं किसमें, 2010 में। 2010 की जनवरी है, जनवरी में आपको मिलेंगे 3 विषम दिन। 2010 की फरवरी है, लीप ईयर इसमें है नहीं तो ये 0 हो जाएगा। मार्च की बात करते हैं हम लोग, मार्च में आपके पास 3 विषम दिन आएंगे। अप्रैल में अगर हम देखेंगे, अप्रैल में हमारे पास 2 विषम दिन आएंगे। फिर मई में जाएंगे हम, मई में हमारे पास क्या होंगे, 3 विषम दिन आएंगे। और ऐसे जून की बात हो रही है तो जून की आपको 29 जून तारीख दी हुई है। 29 जून का मतलब होता है सात चौक अट्ठाईस, 29 जून का मतलब होता है सात चौक अट्ठाईस। अगर सात चौक अट्ठाईस में एक बचेगा तो यहाँ पर हम एक विषम दिन लिख देंगे। अब आइए इनका निकाल लेते हैं। 4 3 7 ये हो गया 0, 7 जहां बन जाए उसे 0 कर दिए। 3 2 5 3 8 1 9, 9 आया है, 9 का मतलब इसमें से 7 निकल जाए कितना बचेगा, 2 बचेगा। और 2 को हम लोग क्या बोलते हैं, मंगलवार। 2 अगर आता है तो हम लोग कहते हैं मंगलवार आया है, इसलिए यहाँ पर सही विकल्प जो हमारा है वो डी वाला हो जाएगा। ठीक है, सही विकल्प हमारा डी वाला हो जाएगा, कहीं कोई डाउट नहीं। अगला question, which of the following Venn diagram best relation best represent the relationship between the following classes. निम्नलिखित में से कौन सा वेन आरेख निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सबसे अच्छा दर्शाता है? ठीक है, यहाँ पे आपको दिया है lady constable, uncle and mother. ठीक है, तो आप देखेंगे ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन है।
लेडी कांस्टेबल, अंकल और मदर। तो जो आपके जो मदर्स हैं, ठीक है, यहाँ पे जो आप देखेंगे लेडी कांस्टेबल और मदर के बीच में आप ये रिलेशन दिखा सकते हैं। ये आपकी हो सकती है लेडी कांस्टेबल और ये है आपकी मदर। तो मदर लेडी कांस्टेबल भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। लेडी कांस्टेबल भी मदर हो सकती है, नहीं हो सकती, लेकिन अंकल अलग हो जाएंगे। ये सारे आप कर दीजिए अंकल, ठीक। तो इस तरीके से हम यहाँ पे सही विकल्प सी वाला लगा देते हैं। <clears throat> सी वाला विकल्प हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> Next question, which two signs should be interchange to make the given equation correct? दिए गए समीकरण को सही बनाने के लिए किन दो चिन्हों को आपस में बदला जाना चाहिए। देखिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए क्या करना पड़ता है, आपको विकल्प से ही क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ता है, कोई डायरेक्ट आंसर का तरीका नहीं होता है। तो आइए, जब विकल्प से ही करना है तो हमको भी सॉल्व करना पड़ेगा। यानी यहाँ पे मल्टीप्लाई और डिविजिबल को चेंज करके आप देख सकते हैं। पहला विकल्प है, यहाँ पे आप डिवाइड कर दीजिए, यहाँ पे आप मल्टीप्लाई लगा दीजिए। अब देखिए थोड़ा सा आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं ऑप्शन से कि यहाँ पे डिवाइड करने पे संख्या पूरी नहीं आएगी, है ना। तो इस वाले ऑप्शन को हम टच नहीं करना चाहते, कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि आपको देखते लग गया कि यार ये तो डिवाइड नहीं हो पाएगा। अब हम देखते हैं सेकंड वाले को, मल्टीप्लाई और माइनस, मल्टीप्लाई और माइनस। अब देखिए यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई लगाएंगे तो 9 का मल्टीप्लाई बहुत ज़्यादा हो जाएगा 54 से, और वहाँ बाद में इक्वल में 21 लाना है तो ये भी वैल्यू ठीक नहीं है, इसको भी इग्नोर करिए। अभी सी में डिविजिबल और माइनस दिया हुआ है, डिविजिबल और माइनस, डिविजिबल और माइनस में अगर चेंज करेंगे तो बात बन सकती है, डिवाइड होने पे संख्या कम हो सकती है। यानी चौदह गुणे तीन माइनस सत्ताईस plus fifty four divisible nine equal twenty one. ठीक है, अब देखिए यहाँ, यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब यहाँ से करेंगे तो वहां से डिवाइड हो जाएगा, यानी ट्वेंटी वन ये हो जाएगा, नौ छंग चौवन हो जाएगा, प्लस सत्ताईस हो जाएगा, यहाँ पे चौदह तिया बयालीस हो जाएगा। ठीक, अब बयालीस और छः अड़तालीस आपका हो जाएगा, अड़तालीस माइनस सत्ताईस, आठ से सात जाएगा आपका एक बचेगा, चार से दो जाएगा दो बचेगा, ट्वेंटी वन ये देखिए आपका हो गया। तो इस तरीके जो सी वाला विकल्प है वो हमारे लिए बिल्कुल करेक्ट हो गया। ठीक है, सी वाला जो विकल्प है ये आपका यहाँ पे राइट आंसर हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आसान सा क्वेश्चन है। Select the dice that can form by folding the given sheet.
आपको कहता है उस पासे का चयन करें जो दी गई सीट को, सीट की रेखाओं को अनुदित मोड़कर बनाया जा सकता है। इसका तरीका आप जानते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपोजिट निकालेंगे, कौन किसका यहाँ पर अपोजिट है। जैसे तीन का अपोजिट आपका पांच हो जाएगा, दो का अपोजिट आपका छह हो जाएगा, तीन का अपोजिट पांच है, दो का अपोजिट छह है, फिर एक बचता है और ये आपका आपस में हो जाएगा अपोजिट, एक का अपोजिट आपका चार हो जाएगा। अब हमको ये देखना है कि अपोजिट चीजें या अपोजिट सरफेस हमारे विकल्प में एक साथ नहीं दिखनी चाहिए, ठीक है। अपोजिट सरफेस हमारे साथ एक विकल्प में दिखनी चाहिए। अब देखिए पहला है वन टू थ्री। अब देखेंगे वन टू थ्री में वन का अपोजिट आपका जो है फाइव है, थ्री का अपोजिट सॉरी वन का अपोजिट आपका फोर है, और तो हमें तो ऐसा यहाँ पर है कि कोई भी आ, स्टार्टिंग में ए वाला तो बनेगा ही आपका, ए वाला बन जाएगा। बी वाला ट्राई करते छः चार पाँच, छः चार पाँच, चार का अपोजिट छः चार पाँच, छः चार पाँच बनेगा। अब हम देखते एक चार छः, एक चार छः, तो एक का अपोजिट चार हो रहा है, देख रहे हैं आप सी में ये एक साथ दिखाई पड़ रहा है, एक का अपोजिट चार, सी तो नहीं बनेगा, ठीक, एक का अपोजिट चार है, सी नहीं बनेगा। दो तीन छः, दो तीन छः में दो का अपोजिट छः यहाँ पर है और ये आपको दिखाई पड़ा दो का अपोजिट छः, ये भी नहीं बनेगा। इस तरीके से ए और बी दोनों विकल्प हमारे बन रहे हैं, ए और बी दोनों विकल्प बन रहे हैं, तो सही ऑप्शन जो जाएगा सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर जाएगा, ओनली ए एंड बी, ठीक है, C is the right answer, only A and B, ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अगला question, select the option in which the given figure X is embedded, rotation is not allowed. उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई आकृति एक्स अंतर्निहित है, रोटेशन की अनुमति नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो आपको ये फिगर दिया है इसमें रोटेशन नहीं करना है, एज it is इस फिगर को यहाँ पर देखना है। तो आइए देखते हैं कहाँ पर हमारा ये फिगर आ जाएगा। फिगर ए वाले में अगर हम लाने की कोशिश करते हैं, हम्म, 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 फिगर ए वाले में ये फिगर हम लेके चलते हैं, यहाँ तक आ जाएगा, आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा, ये यहाँ तक आ जाएगा, ऊपर स्क्वायर चला जाएगा, समझे। लेकिन इस फिगर को यहाँ तक हमें रखना है, ये फिगर हमारा यहाँ तक जाएगा।
ए वाले में, लेकिन एक प्रॉब्लम है, ये स्क्वायर वाली, इसका स्क्वायर गड़बड़ है, ए वाला कैंसिल हो जाएगा, ए वाला हो जाएगा कैंसिल, नहीं बन पाएगा। अब बी में चलते हैं, बी में सीन बनाते हैं। बी वाले में हम अगर इसको यहाँ से ऐसे लेते हैं इस तरीके से, और फिर यहाँ से ले आते हैं ऐसे, ये यहाँ पर ऐसे बना हुआ है, नहीं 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 नहीं, इसको भी हमको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। इसको थोड़ा सा लाते हैं और लाने के बाद ये वाला फिगर बनाते हैं ऐसे, ये सही चल जाएगा। या और बड़ा कर देते हैं, पूरा पूरा कर देते हैं इसको, हम लोग ऐसा करते हैं पूरा पूरा कर देते हैं क्योंकि वो बड़ा बॉक्स बना हुआ है। यहाँ से इसको लाते हैं, लाने के बाद यहाँ तक देखिए ये पूरा बड़ा बॉक्स बना हुआ है, फिर यहाँ चले जाते हैं और ये भी आपका आ जाएगा। इसके नीचे आने के बाद ये वाला बॉक्स भी आपके साथ आ जाएगा, यही सही होगा। बी वाला विकल्प बिल्कुल परफेक्ट है, वहां पे आपके सामने चीजें आ चुकी है, ठीक है। बी वाला जो विकल्प है ये आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Next question, select the option in which the number are related in the same way are at the number of in the given set. उस विकल्प का चयन करें जिसमें संख्याएं उसी प्रकार संबंधित है जैसे दिए गए सेट में संख्याएं हैं। मतलब बाईस चौसठ तीन सौ बानवे, तो पहले देखा जाए कि इसमें लॉजिक क्या चल रही है, बाईस चौसठ तीन सौ बानवे की लॉजिक क्या चल रही है, इसको हमको देखना पड़ेगा। तीन सौ बानवे को अगर हम डिवाइड करते हैं बाईस से, 352 को डिवाइड बाई बाईस करते हैं तो बाईस एक कम बाईस, ठीक है, बाईस आठ तीन तेरह एक सौ बत्तीस, बाईस छक्का एक सौ बत्तीस, सोलह बार जाएगा, ठीक। और ये सोलह को इंटू फोर कर दिया जाए तो ये चौंसठ दिखाई पड़ जाएगा। ये लॉजिक। तीन सौ बावन को बाईस से डिवाइड किया, सोलह आया, सोलह को चार से मल्टीप्लाई किया, चौंसठ आ गया। ये कंडीशन है। अब हम ए वाले विकल्प में देखते हैं, चार सौ तिरपन को हम भाग करते हैं किससे, सत्ताईस से। चार सौ तिरपन को सत्ताईस से भाग करते हैं तो जाएगा सत्ताईस एक कम सत्ताईस, तीन तीस एंड तीन तीस पंद्रह अट्ठारह, एक सौ तिरासी, एक सौ तिरासी नहीं कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस नहीं बन पाएगा ये वाला, उसके बाद हम देखते हैं किसको, दूसरे को देखते हैं, 24 का 108 से, 24 का 108 से देखते हैं, 24 का 108 से देखते हैं। अरे यार ये क्या हो गया, पेन चाहिए हमको। 108 को 24 से देखिए आप, ठीक है। तो दो का बारह, दो पंचे दस, दो चौके आठ, चौवन, बारह तो चौवन से कटेगा नहीं पूरा पूरा। इसका भी नहीं बनने वाला भाई, इसका भी नहीं बनने वाला है। 19 का देख सकते हैं आप, <clears throat> 19 का 19 और छः पच्चीस सड़सठ, उन्नीस तीन सत्तावन, सी का नहीं बनेगा। डी का देखिए चौदह एक कम चौदह, चौदह एक कम चौदह और यहाँ पे छः तीन नौ अंठानवे, चौदह का चौदह का अगर डिवाइड करें दो सौ अड़तीस से तो बन सकता है चौहत्तर। हम्म, ये वाला हम देख सकते हैं। फोर्टीन का हमें समझ में आ रहा है, चौथा वाला समझ में आ रहा है। दो सौ अड़तीस को चौदह से आप भाग करेंगे तो चौदह कम चौदह, चौसत्तर एक सौ अड़सठ, सत्रह, सत्रह जो वैल्यू आएगी वो चार से मल्टीप्लाई करेंगे अड़सठ, ये वाला सही है। मतलब यहाँ पे डी वाला जो विकल्प है वो हमारा सही रहेगा। जो रिलेशन आपको <clears throat> question में दिया गया था वही रिलेशन आपके सामने निकल कर आ गया डी वाले में। दो सौ अड़तीस को चौदह से भाग के सत्रह, सत्रह जो आए सत्रह को चार से डिवाइड मल्टीप्लाई किया अड़सठ, तो डी वाला जो विकल्प है वो हमारा यहाँ पे करेक्ट विकल्प हो गया है। <clears throat> अगला क्वेश्चन, ने certain code language fixation written as दिया है, ऑफर ग्लिसरीन आपको करना है। बड़ा सिंपल सा लॉजिक है, देखते हैं लॉजिक क्या चल रहा है। इसकी कोडिंग आपको दी गई है F I X A T I O N, ठीक है। ये आपका पलट के दिया गया ए एक्स आई एफ ऐसे, एन ओ आई टी यहाँ पलट दिया गया, ठीक है। ये ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है। अब इसके बाद सेम लॉजिक आपको यहाँ पर लगानी ग्लिसरीन में, G L Y C E R I N, ठीक है, <clears throat> ये हो जाएगा। इसके आप शुरुआत के चार हैं, यानी C Y L G N I R E, ये आपका बनेगा, यानी कि C Y L G N I R E, ठीक है, <clears throat> एन आई आर ई। तो इसका जो सही आंसर आपका दिखाई पड़ रहा है वो आपका हो जाएगा ए वाला, ए वाला विकल्प सही जाएगा। Next, <clears throat> the sequence of folding a piece of paper and the manner in which the folded paper has been cut is shown in the following figure. How does this paper look when unfolded? कागज के एक टुकड़े को मोड़ने का क्रम और मुड़े हुए कागज को काटने के तरीके को निम्नलिखित आंकड़ों में दिखाया गया। खोलने पर यह कागज कैसा होगा, आइए देखते हैं इसको कैसे कट किया गया है और ये कैसे आपका ओपन होगा, कैसे इसको कट किया गया है और कैसे इसे ओपन करना हमें। देखिए सिंपली हमारे पास पहले ये एक पेपर है, देख रहे हैं आप, पेपर को फोल्ड करके ऐसे कर दिया गया है, पेपर को फोल्ड करके ऐसे कर दिया गया है। उसके बाद फिर पेपर को फोल्ड किया गया है, फोल्ड करने के बाद यहाँ पे होल है, इस तरीके के आपके पिन होल है। अब इसे ओपन करना है। ओपन करने पे सिंपली आप जान रहे हो कि इधर तो ये होल आने ही आने हैं, ऐसे इसको भी आना है, ठीक। और जब इधर की ओर पेपर खुलेगा तो ऐसे ये भी पिन होल आएंगे आपके साथ, और ये वाले तो आने ही आने तय हैं ऐसे। और ये जो फिगर है वो फिगर ना ए में होगी, बी में नहीं होगी, सी में नहीं होगी। सिंपली ये फिगर कहाँ है, डी वाले में। तो डी वाला जो है हमारा आंसर क्या हो गया, करेक्ट आंसर डी वाला हो गया है। चलिए अगला क्वेश्चन। फोर लेटर क्लस्टर आपको दिए हैं, have been given out of which three are alike in some manner and one is different, select the odd letter. चार अक्षर समूह दिए गए जिनमें से तीन की तरह से एक जैसे और एक अलग है, विषम अक्षर समूह का चयन करें। आइए देखते हैं क्या है लॉजिक। लॉजिक देखना है ए से जेड के बीच में क्या चल रहा है। ए जेड में ए की प्लेस वैल्यू वन है, जेड की ट्वेंटी सिक्स है, इसको जोड़ने पे ट्वेंटी सेवन आएगा। एल और ओ को देख लेते हैं। एल की प्लेस वैल्यू बारह होती है, प्लस पंद्रह है, और इसको बारह पंद्रह क्या कर देंगे, सत्ताईस कर देंगे। जी टी की देख लेते हैं, जी की प्लेस वैल्यू कितनी है, सेवन है, टी की ट्वेंटी है, इसको भी जोड़ेंगे कितना आएगा, सत्ताईस आ जाएगा। के और एन देख लेते हैं, के का प्लेस वैल्यू कितना है, ग्यारह है, एन का कितना है, चौदह है। अब देखिए इनको जब जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, पच्चीस, जो कि ये डिफरेंट हो रहा है। हम्म, इसका मतलब यही हमारा अलग आंसर हो जाएगा, डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, डी वाला जो विकल्प है ये आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> चलिए अगला question, study the given pattern carefully and select the manner that can replace the question mark in it. दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक ध्यान करें, उस संख्या का चयन जिसमें जो प्रश्न संख्या को प्रतिस्थापित कर सके। आइए देखते हैं क्या है लॉजिक यहाँ पर। पंद्रह और आठ, पंद्रह का स्क्वायर माइनस आठ का स्क्वायर मतलब दो सौ पच्चीस माइनस चौंसठ अगर कर दिया जाए तो पाँच में से चार जाएगा एक, बारह में छः जाएगी छः, ये एक सौ इकसठ आ जाएगा। इन दो नंबर का स्क्वायर कर दें, उसके बाद डिफरेंस आपका वन सिक्सटी वन आ जाएगा। ऐसे वहां पर अट्ठारह का भी कर दीजिए आप, अट्ठारह का स्क्वायर माइनस नौ का स्क्वायर आपको मिल जाएगा दो सौ तैंतालीस। अब यहाँ पर चार सौ बत्तीस आया है तो चार सौ बत्तीस का मतलब बारह का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस। ठीक, एक सौ चौवालीस और चार सौ बत्तीस को आप जोड़ दीजिए, बारह का ये स्क्वायर हो गया एक सौ चौवालीस, इसमें चार सौ बत्तीस आप जोड़ लीजिए। ठीक है, तो चार दो छः, चार तीन सात, चार एक, पाँच सौ छिहत्तर। पाँच सौ छिहत्तर का मतलब है चौबीस का स्क्वायर होना चाहिए, तो यहाँ पे आपको क्या होना चाहिए, चौबीस का स्क्वायर। ऑप्शन बी वाला जो विकल्प है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> ऑप्शन बी जो विकल्प है वो यहाँ पे आपका करेक्ट विकल्प हो जाएगा। चौबीस रखेंगे तभी डिफरेंस आकर के आपको चार सौ बत्तीस मिल जाएगा। अगला question, arrange the following words in logical order, logical and meaningful order. निम्नलिखित शब्दों को तार्किक और सार्थक क्रम में व्यवस्थित करें। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पे क्या होगा आपका। हम्म, यहाँ पे casting, acting, film, shooting, final film and editing. ठीक है, कास्टिंग होगी, एक्टिंग होगी एंड uh, उसके बाद जो है इसमें जो दिखाया जा रहा है उसको आपको देखना पड़ेगा कि क्या होगा।
सबसे पहले आपकी यहाँ पे कास्टिंग होती है, यानी वन नंबर चाहिए हमको और वन नंबर ही डी में दिया है। उसके बाद टू नंबर एक्टिंग होगी, फिर फिल्म की शूटिंग एंड फाइव नंबर पे एडिटिंग है, फाइनल फिल्म आपकी चार नंबर पे आ जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से आपका डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। Select the number that can replace the question mark in the following series. उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित प्रश्न श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकती है। उनतालीस से पचास कैसे हो रहा है, आइए देखते हैं। थर्टी नाइन में अगर हम प्लस ग्यारह कर दें तो ये पचास हो जाएगा। उसके बाद देखिए जो पचास है उसमें प्लस ग्यारह और दो और बढ़ा देते हैं, है ना, मतलब तेरह, मतलब यहाँ पे तेरह, तो पचास में तेरह कर देंगे हम तो हमको क्या मिल जाएगा, तिरसठ मिल जाएगा। अब देखिए तिरसठ में हम क्या करेंगे, फिर तेरह और प्लस चार, एक बार हमने क्या जोड़ा है, दो जोड़ा है, अब की बार हम चार जोड़ेंगे, यानी तिरसठ प्लस सत्रह जोड़ देंगे। तिरसठ प्लस सत्रह तो हमको मिल जाएगा अस्सी, हमको क्या मिल जाएगा, अस्सी। अब अस्सी में ये सत्रह तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन प्लस टू करेंगे, यानी अस्सी में क्या जोड़ेंगे, उन्नीस जोड़ेंगे, सत्रह दो उन्नीस होगा, उन्नीस, तो हमें यहाँ पर मिलना चाहिए निन्यानबे, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन मिलेगा और यही आपका सही विकल्प हो जाएगा। आगे भी आप ऐसे करके चेक कर लेते हैं, यहाँ पे जो सही विकल्प है वो आपका नाइन्टी नाइन हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब इसके बाद अगर आपको जोड़ना है तो नाइन्टी नाइन प्लस उन्नीस प्लस चार, एक बार दो एक बार चार, तो ये निन्यानबे और उन्नीस चार यहाँ पे तेईस आप करेंगे तो तेईस करने पे आपको मिल जाएगा ये एक सौ बाईस जो आपको यहाँ पे दिया गया है। इस तरीके से लॉजिक पूरी तरीके से आपकी ये सेटिस्फाइड हो जा रही है, कंप्लीट लॉजिक आपको यहाँ पे समझ में आ रही है। ठीक है, next question, Photoshop is related to software in the same way as optical mouse is related to. Photoshop software उसी प्रकार संबंधित है जैसे ऑप्टिकल माउस से संबंधित है। देखिए फोटोशॉप जो है ये एक आपका सॉफ्टवेयर होता है, लेकिन ऑप्टिकल माउस जो होता है वो क्या है, हार्डवेयर होता है। तो यहाँ पे सिंपली आप ए वाला विकल्प लगा देंगे, ये आपका हार्डवेयर वाला हो जाएगा। इस तरीके से आपको कंप्लीट डिस्कशन समझ में आया होगा। लगातार आप अगर इस तरह का डिस्कशन चाहते हैं तो आप मोहित Mahendras के साथ जुड़े रहें। ठीक है, चलिए, थैंक यू क्लास।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.